Hello friends, welcome to Roshan ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पे अर्थशास्त्र विषय की पाठ्य योजना, जिसका प्रकरण होगा अर्थव्यवस्था। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और रेगुलर बेसिस पे अगर आप लोगों को पाठ्य योजना की वीडियो देखनी है तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ Bell icon आएगा, एक घंटे के निशान आएगा, उसको दबा दीजिएगा। और अगर आप लोगों को इकोनॉमिक्स की यानी कि अर्थव्यवस्था की और भी पाठ्य योजनाएँ चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं 24 से 48 घंटे के अंदर आप लोगों की जो रिक्वेस्ट है उसको फुलफिल करने के लिए की पूरी कोशिश करता हूँ। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पाठ्य योजना। यहाँ पे देख लीजिए, सबसे ऊपर आपको पाठ्य योजना लिखनी है। उसके बाद आपको नंबरिंग लिखनी होती है, यानी कि पाठ्य योजना संख्या। पाठ्य योजना के आगे जो भी आपकी नंबरिंग होगी 1 2 3 4 5 6 जो भी होगी उसको आप लिख दीजिएगा। उसके बाद आपको विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे, यानी कि जो विद्यालय आपको अलॉट होगा अलॉट होगा जो पढ़ाने के लिए, उस विद्यालय का नाम लिखना है। कक्षा हमारी आज की है नौवीं, वर्ग है अ, विषय है अर्थव्यवस्था, उप विषय नहीं है इसमें कोई तो खाली छोड़ दीजिएगा। कालांश द्वितीय है, यानी कि कक्षा 9 के सेक्शन ए में आप सेकंड पीरियड में जाएंगे ये चैप्टर पढ़ाने के लिए। अवधि है 40 मिनट की और दिनांक यहाँ पे लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है कि आपने कौन सी पाठ्य योजना किस डेट को बनाई थी। अब इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा आज का प्रकरण है अर्थव्यवस्था। उसके बाद सामान्य उद्देश्य लिखना होता है। सामान्य उद्देश्य में अपना विषय जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ाने के बाद बच्चों में किन चीज़ों का विकास करना है उसके बारे में सामान्य उद्देश्य में कम से कम 4 से 5 पॉइंट और मैक्सिमम 8 से 10 पॉइंट लिख सकते हैं। तो पहला पॉइंट है छात्रों को आर्थिक उन्नति के उपायों से अवगत कराना। दूसरा पॉइंट है छात्रों को आर्थिक प्रत्ययों का ज्ञान कराना। तीसरा पॉइंट है देश की आर्थिक व्यवस्था का ज्ञान कराना। चौथा पॉइंट है छात्रों को आर्थिक सिद्धांतों, नियमों और व्यवस्थाओं का ज्ञान कराना। और पांचवा पॉइंट है विश्व के अन्य राष्ट्रों की अर्थव्यवस्था का ज्ञान कराना। ये हो गया सामान्य उद्देश्य के पॉइंट। अब आता है विशिष्ट उद्देश्य का पॉइंट। इसमें कम से कम आप तीन से दो से तीन पॉइंट और मैक्सिमम 4 से 5 पॉइंट लिख सकते हैं। जिस प्रकार सामान्य उद्देश्य में अपना विषय जो आपका था उसको पढ़ाने से बच्चों में विकास करना था वो पॉइंट लिखने होते थे, उसी प्रकार आपका जो प्रकरण है जो आप चैप्टर पढ़ाएंगे उसको पढ़ाने से बच्चों में किन चीज़ों का विकास करना है उसके बारे में विशिष्ट उद्देश्य के अंतर्गत लिखना होता है। पहला पॉइंट है छात्र अर्थव्यवस्था के बारे में जान सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र छात्र अर्थव्यवस्था को परिभाषित कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है छात्र देश और विदेशों की अर्थव्यवस्था को समझ सकेंगे। अगला हेडिंग है सहायक सामग्री। इसके अंतर्गत वो सभी सामग्रियों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता आप लेते हैं शिक्षण सहायक मतलब शिक्षण कार्य करते समय। 40 मिनट की क्लास जो है उसमें जो भी आप सामग्री यूज करेंगे पढ़ाने के लिए वो सारी चीज़ें इसके अंतर्गत लिखनी होती हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए लिखा गया है चौक, डस्टर, लपेट श्यामपट्ट, अर्थव्यवस्था को प्रदर्शित करता हुआ चार्ट आदि। मतलब इसके अलावा अगर आप कोई भी और चीज़ इंक्लूड करना चाहते हैं और चीज़ ऐड करना चाहते हैं तो उसको भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको पूर्व ज्ञान हेडिंग लिखना है। पूर्व ज्ञान में लिखना है छात्रों को अर्थव्यवस्था की सामान्य जानकारी है।
अब आता है लेसन प्लान का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न के बारे में दो तीन चीज़ें यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो आप आसानी से प्रस्तावना प्रश्न बना सकते हैं। पहला, इसमें कॉलम तीन बनाने होते हैं। जो स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर है वो तीन कॉलम का होता है। किसी किसी कॉलेज में दो कॉलम ही बनाने के लिए बोलते हैं, क्रम संख्या हटा देते हैं, छात्राध्यापक कथन और छात्र क्रियाएँ लिखते हैं। छात्राध्यापक कथन की जगह अगर लड़की हैं आप तो छात्राध्यापिका कथन हो जाएगा। दूसरा पॉइंट ये है इसमें ध्यान देने वाली कि कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवाना होता है और मैक्सिमम छः प्रश्न, पाँच से छः प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं। और तीसरी बात ये ध्यान रखनी होती है कि इसमें प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी कि पहले प्रश्न का जो उत्तर आएगा, दूसरा प्रश्न आपका पहले प्रश्न के उत्तर से बनेगा, दूसरे प्रश्न के उत्तर से तीसरा प्रश्न बनेगा, तीसरे प्रश्न के उत्तर से चौथा प्रश्न बनेगा, इसी तरीके से बनेगा। तो ये तीन चीज़ें ध्यान देंगे तो आप प्रस्तावना प्रश्न आराम से बना सकते हैं। इसमें देख लेते हैं, पहला प्रश्न देख लीजिए, किसी वस्तु को खरीदने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, तो बच्चे, बच्चे बता देंगे। वहाँ पे ऑप्शन आपको आंसर मिलेगा, पैसे बोलेंगे कोई बच्चे, कोई रुपये बोलेंगे, तो दोनों आंसर मिलेगा यहाँ पे। फिर आप उसमें से उठा उठा लेंगे रुपया। दूसरा प्रश्न बनेगा, रुपया पैसा कमाने से के लिए हमें क्या करना पड़ता है, तो बच्चे बताएंगे रुपया पैसा कमाने के लिए हमें नौकरी करना पड़ता है या फिर बिजनेस करना पड़ता है। आपको और भी आंसर मिलेंगे, तो उसमें से जो इंपॉर्टेंट है वो लिख लीजिए यहाँ पे। फिर तीसरा प्रश्न बनता है यहाँ पे, नौकरी किस प्रकार की व्यवस्था कहलाती है, तो नौकरी आंसर मिलेगा आपको अर्थव्यवस्था, यानी कि या फिर कोई बच्चा बोलेगा पैसे की व्यवस्था, कोई बच्चा बोलेगा धन की व्यवस्था, अर्थव्यवस्था जरूर मिलेगा आपको आंसर। उसके बाद चौथा प्रश्न बनेगा आपका, अर्थव्यवस्था के विषय में विस्तारपूर्वक बताओ, तो बच्चे बताने की कोशिश करेंगे लेकिन ज़्यादातर डिटेल में नहीं बता पाएंगे ज़्यादातर बच्चे, तो ये प्रश्न हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। जैसे ही समस्यात्मक प्रश्न होगा आप यहाँ पे उद्देश्य कथन अपना बोल देंगे। उद्देश्य कथन में लिखना है, छात्रों आज मैं आप लोगों के साथ को अर्थव्यवस्था के विषय में विस्तारपूर्वक अध्ययन कराऊंगा। ये आप बोलेंगे इस तरीके से क्लास में और क्लास में इस अपने फाइल में इस तरीके से लिख लेंगे। अब बच्चों को पता चल गया कि वो क्या पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे आप प्रस्तुतिकरण अपना स्टार्ट कर सकते हैं। प्रस्तुतिकरण का मतलब है प्रेजेंटेशन, आप चैप्टर को पढ़ा सकते हैं आप। उसको पढ़ाने के लिए आपको टोटल यहाँ पे फाइल में तीन कॉलम, पाँच कॉलम बनाने होते हैं। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक कथन, यहाँ पे मैं पॉइंट दिखा भी देता हूँ आपको, देख ध्यान से देख लीजिएगा। शिक्षण बिंदु पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है यहाँ पे छात्राध्यापक कथन, तीसरा पॉइंट है छात्र क्रिया, चौथा पॉइंट है शिक्षण विधियाँ और पांचवा कॉलम है श्याम पटकारी का। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो प्रस्तुतिकरण सबसे ऊपर लिखने के बाद आपको पांच कॉलम बनाने हो, बनाने के बाद आप शिक्षण बिंदु में पहला पॉइंट लिखिए, अर्थव्यवस्था का तात्पर्य। तो आप शिक्षण बिंदु मतलब कि ये पॉइंट आप पढ़ाने वाले हैं। सबसे पहले विकासात्मक प्रश्न पूछे एक दो। पहला प्रश्न है रुपये से संबंधित अर्थव्यवस्था को हम क्या कहते हैं, तो बच्चे बता देंगे अर्थव्यवस्था। दूसरा प्रश्न फिर बनेगा अर्थव्यवस्था का क्या अर्थ है, बच्चे नहीं बता पाएंगे, मौन हो जाएंगे, शांत हो जाएंगे। तब शिक्षक का यहाँ पे कार्य है कि वो उसको स्पष्टीकरण दे, बच्चों को समझाए उस चीज़ को। ये प्रश्नीकरण विधि थी, तो प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए। फिर उसके बाद स्पष्टीकरण में अर्थव्यवस्था शब्द मूलतः दो शब्दों से मिलकर बना है, अर्थ प्लस व्यवस्था। अर्थ का तात्पर्य है धन या मुद्रा एवं व्यवस्था का तात्पर्य है एक स्थापित कार्य प्रणाली। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अर्थव्यवस्था का तात्पर्य है धन की एक स्थापित कार्य प्रणाली। अर्थव्यवस्था शब्द का सबसे प्राचीन उल्लेख कौटिल्य द्वारा लिखित ग्रंथ अर्थशास्त्र में मिलता है। अर्थव्यवस्था मुख्यतः मुख्य रूप से एक ऐसी संस्था का ढांचा है जो समाज की संपूर्ण आर्थिक क्रियाएं हैं, जिसके द्वारा समाज की संपूर्ण आर्थिक क्रियाओं को मनुष्य धन कमाने के उद्देश्य से प्रयोग करता है।
यहाँ पे ब्राउन के अनुसार है, उसको आप बता दीजिए बच्चों को। ब्राउन के अनुसार अर्थव्यवस्था वह व्यवस्था है, अर्थ है ये ब्राउन के अनुसार अर्थव्यवस्था का। अर्थव्यवस्था वह व्यवस्था है जिसके द्वारा मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। सामने वाले कॉलम में लिखना है आपको छात्र छात्रा, यहाँ पे शिक्षण शिक्षण विधियों में व्याख्यान विधि और श्यामपट्ट कार्य पे आप जो पढ़ा रहे हैं उससे इंपॉर्टेंट जो पॉइंट बनता है वो लिख सकते हैं। अर्थव्यवस्था शब्द मूलतः दो शब्दों से मिलकर बना है, अर्थ प्लस व्यवस्था, और नीचे यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य में लिखा गया है अर्थव्यवस्था वह व्यवस्था है जिसके द्वारा मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। फिर आता है यहाँ पे बोध प्रश्न पूछेंगे आप बच्चों से। पहला बोध प्रश्न है, अर्थव्यवस्था किन दो शब्दों से मिलकर बना है? बच्चे बता देंगे अर्थव्यवस्था दो शब्दों से मिलकर बना है। दूसरा प्रश्न फिर पूछेंगे बच्चों से, अर्थव्यवस्था कितने प्रकार की है? तो बच्चे मौन हो जाएंगे। तो अब जैसे बच्चे मौन हो जाएंगे तो यहाँ पे आप आगे इसके पढ़ाएंगे उस चीज़ को जो जिस चीज़ पे मौन होंगे। ये प्रश्नीकरण विधि थी तो प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए यहाँ पे। अब इसके आगे आप पढ़ाएंगे शिक्षण बिंदु में अर्थव्यवस्था के प्रकार। स्पष्टीकरण यहाँ पे देंगे। अर्थव्यवस्था मुख्यतः रूप से दो प्रकार की होती है, पहला स्वामित्व के आधार पर, दूसरा विकास के आधार पर। छात्र छात्रा वाले कॉलम में लिखना, छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे। व्याख्यान विधि थी तो व्याख्यान विधि लिख दीजिए, श्यामपट्ट कार्य पर लिख दीजिए। अर्थव्यवस्था मुख्यतः दो, दो प्रकार की होती है। पहला स्वामित्व के आधार पर अर्थव्यवस्था तीन वर्गों में विभक्त है। पहला है इसमें पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, दूसरा है समाजवादी अर्थव्यवस्था, तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था। उसके बाद विकास के आधार पर अर्थव्यवस्था को दो भागों में विभक्त किया गया है, पहला विकसित अर्थव्यवस्था और दूसरा है अल्प विकसित या विकासशील अर्थव्यवस्था। सामने वाले कॉलम में लिखना छात्र क्रिया वाले कॉलम में छात्र छात्रा ध्यानपूर्वक सुनेंगे। व्याख्यान विधि थी तो व्याख्यान विधि लिख दीजिए और श्यामपट्ट कार्य पर लिख दीजिए। स्वामित्व के आधार पर व्यवस्था अर्थव्यवस्था जो दो प्रकार की होती है उसमें पहला है स्वामित्व के आधार पर और दूसरा है विकास के आधार पर। अब बहुत प्रश्न पूछिए बच्चों से। बोध प्रश्न में पहला प्रश्न है अर्थव्यवस्था के प्रकार बताओ, बच्चे बता देंगे। यहाँ पे देख लीजिए लिखा गया है स्वामित्व के आधार पर और दूसरा है विकास के आधार पर। दूसरा प्रश्न यहाँ पे विकास के आधार पर अर्थव्यवस्था कितने प्रकार की होती है, तो बच्चे बता देंगे दो प्रकार की होती है। ये प्रश्नीकरण विधि थी तो प्रश्नीकरण विधि लिख दीजिए प्रविधि वाले कॉलम में। अब इसके आगे वाले पेज पे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपका प्रेजेंटेशन खत्म होता है। अब आता है मूल्यांकन का प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न में आपको यहाँ पे कम से कम एक से दो प्रश्न और ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार प्रश्न पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है अर्थव्यवस्था क्या है, तो यहाँ पे बच्चे उसका आंसर देने की कोशिश करेंगे। और दूसरा प्रश्न है अर्थव्यवस्था के प्रकार बताओ, तो बच्चे इसका आंसर भी दे देंगे क्योंकि आपने अभी इस बच्चों को पढ़ाया है ये चीज़। अब लास्ट में आता है गृह कार्य। बच्चों को घर से करके लाने के लिए कार्य जरूर दिया करिए, जिससे बच्चे घर पे जाएँ तो आपने जो पढ़ाया उसको रिवाइज जरूर करें। तो यहाँ पे देख लीजिए गृह कार्य दिया गया, बच्चों कल तुम लोग अर्थव्यवस्था के बारे में याद करके आओगे। तो दोस्तों ये था, आप सभी को पता है कि लेसन प्लान का सबसे लास्ट पॉइंट हेडिंग होता है गृह कार्य। तो यहाँ पे हमारा आज का लेसन प्लान समाप्त होता है। अगर आज का लेसन प्लान आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ नीचे जो लाइक का बटन है, थम्सअप का बटन है, उस पर क्लिक करके लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। बिल्कुल फ्री रहता है सारा चीज़ और एक दो सेकंड लगेगा। नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ बटन आ रहा है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसे ही सब्सक्राइब पे क्लिक करेंगे Bell icon आएगा, घंटी का निशान आएगा, उसको दबा के ऑल notification ऑन कर लीजिएगा, जिससे मैं आप लोगों की हेल्प के लिए यहाँ पे कोई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसकी notification आप तक पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।